हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राकेश वर्मा और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में जानेंगे global warming के बारे में। तो global warming के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी जानेंगे जो राज्य सेवा मुख्य परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण रहेगा। संक्षिप्त में एक निबंध और लेख रहेगा global warming पर। तो चलिए शुरू करते हैं। Global warming तो वर्तमान समय में जलवायु एवं मौसम में हो रहे बदलाव वैश्विक स्तर पर चिंतन का विषय बने हुए। जलवायु परिवर्तन तंत्र में हो रहे अप्राकृतिक बदलाव के कारण धरती के तापमान में निरंतर वृद्धि हो रही है, जिसे global warming अथवा वैश्विक तापन के रूप में जाना जाता है। तो global warming से तात्पर्य वैश्विक औसत तापमान में वृद्धि से है, जिसके कारण पृथ्वी और उसके वायुमंडल का तापमान है जो निरंतर बढ़ रहा है। तो global warming के लिए मुख्य रूप से जो कारक हैं वह कारक ग्रीन गैसें हैं, मुख्य तौर पर है सी एफ सी अर्थात क्लोरोफ्लोरोकार्बन, साथ ही carbon dioxide, methane, nitrous oxide एवं वाष्प आदि। तो मनुष्य जनित गतिविधियां इसमें और अधिक अभिवृद्धि कर देती हैं। परिणाम स्वरूप गैसों का आवरण सघन होकर सूर्य की परिवर्तित किरणों को रोक देता है, जिससे धरती के तापमान में वृद्धि हो जाती है। जलवायु में हो रहा असामयिक परिवर्तन जनजीवन को व्यापक तौर पर प्रभावित भी कर रहा है। मौसम में होने वाले अप्राकृतिक बदलाव हमारी दिन प्रतिदिन की जिंदगी पर विपरीत प्रभाव डाल रहे हैं। जलवायु परिवर्तन तंत्र की मदद से वातावरण में तालमेल स्थापित होता है, परंतु आधुनिक युग में औद्योगिकीकरण की तेज रफ्तार ने प्रदूषण के स्तर में भी बहुत वृद्धि कर दी है। मनुष्य अपनी भौतिक सुखों की लालसाओं एवं स्वार्थों को पूर्ण करने के लिए पर्यावरण के साथ छेड़खानी कर रहा है। Global warming के कारण ओजोन परत की हो रही क्षति ने ग्लेशियर को पिघलाकर समुद्री स्तर, समुद्री जल स्तर में भी वृद्धि की है। वहीं अनेक प्रजातियों को विलुप्ति के कगार तक पहुंचा दिया है। तो वैश्विक तापमान वृद्धि के पीछे छिपे कारणों में अनेक अन्य कारण भी समाहित हैं, जो दैनिक क्रियाकलाप का अंग होने के कारण पूर्णतः समाप्त नहीं हो पा रहे हैं। जैसे मानव अपनी विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जीवाश्म ईंधन, कोयला, खनिज तेल और प्राकृतिक गैस का दोहन करता है। विद्युत उत्पादन में भी कोयले के दोहन से कार्बन डाइऑक्साइड CO2 gas उत्पादन होता है। वन वन विनाश भी कार्बन डाइऑक्साइड के निस्सारण के लिए उत्तरदायी होता है।
विकसित एवं विकासशील देशों में औद्योगिक विकास हेतु निर्मित कारखानों की चिमनियों से, परिवहन के साधनों से एवं घरेलू कार्यों में लकड़ी के जलाने आदि से वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का सांद्रण होता है। इसके अतिरिक्त रेफ्रिजरेटर, वातानुकूलित संयंत्र, हेयर स्प्रे, गंधनाशक, अग्निशमन यंत्र एवं प्रसाधन सामग्रियां भी CO2 के सांद्रण में महत्वपूर्ण सहयोगी होती हैं। आंकड़ों के अनुसार औद्योगिक क्रांति से पूर्व कार्बन डाइऑक्साइड का सांद्रण 300 से 320 ppm था, जो अब 370 से 380 ppm हो गया है। और जलवायुविदों के अनुमान है, जलवायुविदों का अनुमान है कि वर्ष 2050 तक पृथ्वी के तापमान में 4.5 डिग्री सेल्सियस की वृद्धि हो जाएगी तथा जल का ताप 2.5 डिग्री फ़ारेन से 5 डिग्री फ़ारेनहाइट तक बढ़ सकता है। वैश्विक तापमान के कारण समुद्रों के जल स्तर में वृद्धि हो रही है। आईपीसीसी के अनुमानानुसार वर्ष 2030 तक समुद्री जल स्तर में 20 सेंटीमीटर की बढ़ोतरी होने की आशंका है। इन समुद्रों में जल स्तर बढ़ने से निचले प्रदेशों जैसे बांग्लादेश, चीन की पर्ल नदी के डेल्टा एवं मिस्र के निवासियों को इन क्षेत्रों से हटाना पड़ सकता है। इससे समुद्री तूफानों की उग्रता तो बढ़ेगी ही, साथ ही ये निकटवर्ती क्षेत्रों में तबाही भी मचाएंगे। global warming के कारण पेड़ पौधों तथा खेती पर भी विपरीत प्रभाव पड़ता है। ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण दुनिया के गर्म क्षेत्रों में ज़्यादा वर्षा हो सकती है तो कुछ क्षेत्रों में भयंकर सूखे की स्थिति निर्मित हो सकती है। global warming का अप्रत्यक्ष प्रभाव मानसूनी बदलाव है, परंतु इसका प्रत्यक्ष प्रभाव बढ़ते तापमानों से फसलों की उत्पादकता एवं रोगग्रस्तता में वृद्धि पर भी पड़ता है। इससे संपूर्ण जैव विविधता भी प्रभावित होती है। global warming का प्रभाव भारत पर भी परिलक्षित होने लगा है। गत वर्षों में उत्तरी मध्य भारत में हुई बेमौसम बरसात, बर्फबारी एवं अनेक संक्रामक रोगों से मौसम वैज्ञानिक भी चिंता में पड़ गए हैं। भारत में सुंदरबन क्षेत्र में global warming का प्रत्यक्ष प्रभाव बहुत समय पहले से ही देखने देखने लगा था, जिसके कारण इस क्षेत्र में कई द्वीप जल समाधि ले चुके हैं। तो वहीं बंगाल की खाड़ी का जल स्तर भी बढ़ा है।
परिवर्तित होते मौसम की इस प्रकृति के कारण जहां पर्यावरण शरणार्थियों की संख्या में वृद्धि हो रही है, वहीं देश की कृषि अर्थव्यवस्था भी प्रभावित हो रही है। संपूर्ण हिमाचल प्रदेश का औसत तापमान विगत चार दशकों में एक दशमलव आठ डिग्री फ़ारेनहाइट तक बढ़ गया है। आंकड़ों के अनुसार तापमान में वृद्धि से वर्तमान शताब्दी के अंतिम दशकों में प्रतिवर्ष भारत सहित दुनिया की लगभग दस करोड़ आबादी बाढ़ से प्रभावित होगी। global warming की भयावहता को देखते हुए राष्ट्रीय एवं वैश्विक स्तर पर कई प्रयास किए गए हैं एवं किए जा रहे हैं। वर्ष उन्नीस सौ सतासी में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम एवं विश्व मौसम विज्ञान संगठन ने जलवायु परिवर्तन अध्ययन के लिए विभिन्न सरकारों के प्रतिनिधियों की समिति का गठन किया है। वर्ष उन्नीस सौ अठासी में आईपीसीसी का गठन हुआ। वर्ष 1922 में रियो डी जेनेरो में पृथ्वी शिखर सम्मेलन हुआ, जिसमें जलवायु परिवर्तन को रोकने हेतु अनेक निर्णय लिए गए। वर्ष उन्नीस में ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन के लिए क्योटो समझौता हुआ। global warming को कम करने एवं समाप्त करने में वन एवं वृक्ष अति सहयोगी सिद्ध हो सकते हैं, क्योंकि वृक्ष जलवायु के नियंत्रण एवं मृदा संरक्षण में सहायक होते हैं। वर्ष 1950 के पश्चात श्री के एम मुंशी ने वनों के महत्व को समझते हुए वन महोत्सव का शुभारंभ किया। अनुमानतः भूमि की उपजाऊ क्षमता एवं पारिस्थितिकी तंत्र में संतुलन बनाए रखने हेतु लगभग 33 प्रतिशत क्षेत्र में वन का होना अति आवश्यक है। सामाजिक वानिकी एवं सहभागिता कार्यक्रम द्वारा शहरी वानिकी, ग्रामीण वानिकी एवं कृषि वानिकी आदि के द्वारा प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष रूप से global warming को कम करने के प्रयास किए जा रहे हैं। स्पष्टतया आज मानव के समक्ष global warming सबसे भयावह खतरा बन चुका है, जिसके पीछे मुख्यतः हमारी आर्थिक गतिविधियां ही जिम्मेदार हैं। इसके दुष्प्रभाव से न केवल संपूर्ण पारिस्थितिकी प्रभावित होगी, बल्कि समाज का हर वर्ग एवं अंश भी प्रभावित होगा। इसलिए विकसित एवं विकासशील समस्त राष्ट्रों को दृढ़ संकल्प होकर यह भयावहता को समाप्त करने की ओर अटल कदम उठाने जाने की आवश्यकता है। वहीं जन सामान्य को नैतिक जिम्मेदारी मानते हुए ऐसे उपकरणों एवं साधनों के प्रयोग पर स्वयं के मन पर अंकुश लगाना होगा, अन्यथा भौतिक सुख संपदा के संपन्न विश्व की समस्त सुविधाओं को उपभोग करने वाला मानव ही अस्तित्वविहीन हो जाएगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you.